जय हिंद दोस्तों, A24 education के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन आर्मी के न्यू नोटिफिकेशन रिक्रूटमेंट के बारे में। रिलीजियस टीचर और हवलदार की पोस्ट के लिए आपका ये नोटिफिकेशन है वो यहाँ पे जारी किया गया है, जिसके लिए ऑल इंडिया कैंडिडेट है वो यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। हम बात करेंगे इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में, क्या इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो यहाँ पे रहेगा, क्या इसका सिलेक्शन प्रोसेस है वो यहाँ पे रहेगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, जिससे कि आपको आने वाली हर अपडेट ऐसे ही मिलती रहे। चलो हम बात करते हैं इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में, क्या इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो यहाँ पे रहेगा। यह फॉर्म है वो आपका 16 फरवरी 2023 से 15 मार्च 2023 तक आप इसको ऑनलाइन मोड है वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट अपन बात करते हैं यहाँ पे ऑनलाइन एग्ज़ाम डेट की। 17 अप्रैल से 4 मई तक आपकी एग्ज़ाम है वो यहाँ पे कंडक्ट की जाएगी। नेक्स्ट अपन बात करते हैं यहाँ पे इसके सिलेक्शन प्रोसेस की। इसमें आपका जो फर्स्ट फेज रहेगा, इसमें आपकी ऑनलाइन एग्ज़ाम है वो यहाँ पे कंडक्ट की जाएगी। सेकंड फेज में आपका फिजिकल है वो यहाँ पे कंडक्ट किया जाएगा और थर्ड फेज में ओनली RT JCO यानी कि रिलीजियस टीचर की पोस्ट के लिए आपका इंटरव्यू भी यहाँ पे कंडक्ट किया जाएगा। नेक्स्ट अपन यहाँ पे बात करते हैं एग्जामिनेशन फ़ी की। इसमें आपको ढाई सौ रुपये की एग्जामिनेशन फ़ी है वो यहाँ पे ऑनलाइन मोड पे करनी होगी। नेक्स्ट अपन यहाँ पे बात करते हैं एज लिमिट की। RT JCO की पोस्ट के लिए सिविलियन कैंडिडेट के लिए आपकी जो एज लिमिट रहेगी वो 25 से 34 ईयर रहेगी। इन सर्विस कैंडिडेट के लिए भी आपकी सेम एज है वो यहाँ पे रहेगी। नेक्स्ट अपन बात करते हैं यहाँ पे हवलदार की पोस्ट के लिए। सिविलियन कैंडिडेट के लिए आपकी जो एज लिमिट रहेगी वो 20 से 25 ईयर रहेगी और इन सर्विस कैंडिडेट के लिए आपकी 28 ईयर तक अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट अपन बात करते हैं यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। RT JCO की पोस्ट के लिए आपका अंडर ग्रेजुएट होना ज़रूरी है, साथ ही आपके पास इसका डिप्लोमा भी होना ज़रूरी है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं यहाँ पे हवलदार की पोस्ट के लिए। इसमें आपके पास BA BSc with mathematics subject यानी कि आपका मैथमेटिक्स सब्जेक्ट से बीए या बीएससी होना ज़रूरी है। साथ ही आपकी ट्वेल्थ क्लास में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स में पचास परसेंट मार्क होना ज़रूरी है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं यहाँ पे फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट की। RT JCO की पोस्ट के लिए आपकी जो हाइट रहेगी वो 160 सेंटीमीटर आपकी हाइट है वो यहाँ पे रहेगी। इसमें आपका जो चेस्ट रहेगा वो स्वतंत्र सेंटीमीटर इसमें आपका चेस्ट है वो यहाँ पे रहेगा और इसमें आपका जो वेट रहेगा वो 50 केजी इसमें आपका वेट है वो यहाँ पे रहेगा।
नेक्स्ट अपन बात करते हैं यहाँ पे रेस की। इसमें आपकी 1600 मीटर की रेस रहेगी जो कि आपको आठ मिनट में कंप्लीट करनी होगी। नेक्स्ट अपन बात करते हैं यहाँ पे हवलदार की पोस्ट के लिए। इसमें आपकी जो हाइट वेट चेस्ट है वो आपकी अलग अलग रीजन वाइज यहाँ पे डिवाइड की गई है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं यहाँ पे रेस की। इसमें आपकी जो रेस रहेगी वो 1600 मीटर की आपकी रेस है वो यहाँ पे रहेगी, जो कि आपको पाँच मिनट तीस सेकंड में आपको कंप्लीट करनी होगी। इसमें आपको छः बीम है वो यहाँ पे निकालनी रहेगी। जिगजैग भी आपका इसमें क्वालिफाई रहेगा। नौ फीट का आपका गड्ढा रहेगा वो भी आपका इसमें क्वालिफाई रहेगा। नेक्स्ट अपन बात करते हैं यहाँ पे सीक्वेंस ऑफ रिक्रूटमेंट की। इसमें आपका फर्स्ट टाइम है वो आपका रिटन एग्जामिनेशन है वो यहाँ पे ऑनलाइन मोड है वो जारी किया जाएगा। नेक्स्ट अपन बात करते हैं यहाँ पे एग्ज़ाम पैटर्न की। इसमें आपका एग्ज़ाम पैटर्न है वो यहाँ पे क्या रहेगा। RT JCO की पोस्ट के लिए इसमें आपका पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड है वो यहाँ पे कंडक्ट किया जाएगा, जो कि आपका सौ सौ नंबर का आपका पेपर है वो यहाँ पे रहेगा, जिसमें आपकी नेगेटिव मार्किंग रहेगी वो पॉइंट पाँच आपकी नेगेटिव मार्किंग वो यहाँ पे रहेगी। टोटल टू आवर्स का आपका पेपर है वो यहाँ पे रहेगा। नेक्स्ट अपन बात करते हैं यहाँ पे हवलदार की पोस्ट के लिए। हवलदार की पोस्ट के लिए भी आपका पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड है वो यहाँ पे कंडक्ट किया जाएगा। सौ सौ नंबर के आपके पेपर है वो यहाँ पे रहेंगे। इसमें भी आपको टू आवर्स का टाइमिंग है वो यहाँ पे दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये आपका नोटिफिकेशन है वो यहाँ पे जारी किया गया है। इस नोटिफिकेशन की जो पीडीएफ है वो आपको हमारे Telegram channel और WhatsApp GROUP पे भी देखने को मिल जाएगी, जिनकी जो लिंक है वो आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहाँ से भी आप इसे रीड आउट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, जिससे कि आपको आने वाली हर अपडेट ऐसे ही मिलती रहे। जय हिंद।